This is the third part of the video. तो बच्चों, जो माउस में लेफ्ट रह गया उसे आज हम क्लियर करेंगे। An arrow shape on monitor screen is called mouse pointer which moves with the movement of the mouse. बच्चों, ये जो आप एरो देख रहे हैं, एरो का शेप है, ये मोनिटर स्क्रीन पे जो शो करता है उसे हम माउस पॉइंटर कहते हैं। Which moves with the movement of the mouse. ये माउस के मूवमेंट के अनुसार मूव करता है। मीन्स बच्चों, हम माउस को जिस डायरेक्शन में ले जाएँगे उस डायरेक्शन में ये माउस पॉइंटर बिहेव करेगा। And next topic number 5, keyboard. बच्चों, आपने कीबोर्ड भी देखा होगा, बट मैं आपको फिर से रिव्यू करा दे रही हूँ। This is the picture of keyboard. बच्चों, ये कीबोर्ड का पिक्चर है और कीबोर्ड बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो अब देखिए, कीबोर्ड के बारे में हम जानते हैं। A keyboard contains many small buttons called keys. जो कीबोर्ड होता है उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे बटन्स होते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। ये जितने भी सारे देख रहे हैं बच्चों, ये सारे बटन्स हैं। ये जो अप साइड में है, ये, ये सारे भी बटन्स हैं। तो इसमें छोटे-छोटे बहुत सारे बटन्स होते हैं। It is used for typing and give commands to the computer. ये टाइपिंग करने के लिए, टाइपिंग मीन्स लिखने के लिए, हमें जो कुछ भी लिखना होता है हम कीबोर्ड की हेल्प से ही लिखते हैं। और कमांड करने के लिए Computer को, इसके लिए हम कीबोर्ड का यूज़ करते हैं। A standard keyboard has 104 keys. बच्चों, जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसमें 104 कीज होते हैं, 104 कीज होते हैं। Some other important part of the computer are given below. और ये रहे आपके जो बच्चों मैंने आपको बताया था यहाँ चैप्टर के स्टार्टिंग में, it has 4 main parts. Means computer के 4 पार्ट्स काफ़ी मेन होते हैं, जैसा कि monitor, CPU, keyboard and mouse. तो अभी तक हमने ये 4 पार्ट्स जो है उसे क्लियर कर लिए। Number 1 monitor and second CPU, third mouse and then last keyboard. तो अब हम बच्चों नेक्स्ट देखेंगे यूपीएस। यूपीएस के बारे में देखेंगे। UPS stands for uninterruptible power supply. UPS का फुल फॉर्म होता है बच्चों uninterruptible power supply. UPS stores electricity within itself and keep the computer working for some time when the electricity goes off. It means बच्चों जो यूपीएस होता है ये इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करता है, बिजली को स्टोर करता है। जैसे एग्जाम्पल में बच्चों, जिससे आप बिल्कुल अच्छे से समझ सकें, आप लोगों के घर में, बहुत लोगों के घर पे इन्वर्टर होगा।
तो इन्वर्टर बच्चों जब लाइट चली जाती है तो आपके घर में फ़ैन या जो बल्ब्स होते हैं या जो भी और भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें होंगी वो ऑन रहती हैं। It means कि आप इन्वर्टर का यूज़ करते हैं। तो इन्वर्टर क्या करता है, लाइट चले जाने के बाद भी आपको इलेक्ट्रिसिटी देता है। सेम सेम थिंग्स ये यूपीएस भी करता है। जब लाइट चली जाती है उसके बाद ये कुछ इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करके रखता है, जिससे कि कुछ समय तक लाइट चल जा, लाइट कट जाने के बाद computer जो होता है वो वर्क कर सकता है। एंड नेक्स्ट है बच्चों प्रिंटर। प्रिंटर है, आपने प्रिंटर भी अपने स्कूल में देखा होगा। जब आप computer लैब में नहीं, जब आप ऑफिस रूम में जाते हैं वहाँ पे प्रिंटर यूज़ किया जाता है, तो आपने प्रिंटर भी देखा होगा, बट मैं आपको फिर से रिव्यू करा दे रही हूँ। ये रहा प्रिंटर। प्रिंटर मीन्स इससे हम किसी चीज़ को प्रिंट करते हैं, छपाई करते हैं। तो इसके बारे में हम जानते हैं बच्चों। A printer is an important electronic device which is used to print the text और पिक्चर ऑन पेपर। जो प्रिंटर होता है बच्चों, ये एक इम्पॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, मतलब बहुत ज़रूरी बिजली से चलने वाली डिवाइस है, which is use to print the text और पिक्चर ऑन पेपर, जिसका यूज़ प्रिंट करने के लिए, किसी भी लिखी हुई चीज़ों को प्रिंट करने के लिए या किसी पिक्चर को पेपर पे प्रिंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। The printed paper is known as print out और हार्ड कॉपी। और जिस चीज़ को हम प्रिंट कर लेते हैं तो प्रिंट की हुई पेज को हम प्रिंट आउट या हार्ड कॉपी कहते हैं। अब हम देखेंगे इसके types. Nowadays three types of printers are commonly used. आजकल थ्री टाइप्स के प्रिंटर्स यूज किए जाते हैं। फर्स्ट।